ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। लॉकडाउन के बीच वन विभाग की सजगता पर सवाल खड़े हो गए हैं। दरअसल कई बाघ काफी वक्त से लापता हैं। कुछ बाघ वन क्षेत्र से बाहर घूमते दिख रहे हैं, तो दूसरी ओर लॉकडाउन में शिकार की घटनाएं भी बढ़ रही हैं। ऐसे में वन विभाग की कार्यशैली सवालों के घेरे में आ जाती है। देखिए रिपोर्ट। बाघ अब वन विभाग से गुहार लगाने को मजबूर है। दरअसल पिछले चार महीने से दो बाघ लापता हैं, तो वहीं कई बाघ रणथंभौर के संरक्षित क्षेत्र से बाहर निकलकर अनसेफ जोन में घूम रहे हैं। ऐसे में संभावित शिकारियों की बुरी नजर भी इन्हीं पर लगी हुई है, क्योंकि पिछले कई दिनों से वन्य जीवों के शिकार की घटनाएं भी सामने आ रही हैं, जिनमें से कुछ शिकारी तो कैमरा ट्रैप में भी कैद हो गए हैं। ऐसे में वर्तमान में चार महीने से लापता बाघों के शिकार हो जाने से भी इनकार नहीं किया जा सकता। आपको बता दें कि कुछ समय पहले मुकुंदरा से भी शिकारियों की कैमरा ट्रैप में कैद होने की सूचना आई थी। दरअसल सरकार ने वन विभाग को यूं तो आवश्यक सेवाओं में मानकर फील्ड ड्यूटी का कार्य शुरू करा दिया गया, लेकिन शिकार की घटनाओं पर अंकुश नहीं लगाया जा सका, जिसके चलते कोरोना काल में सिक्योरिटी लैप्स का फायदा उठाकर शिकारी लगातार अपने काम को अंजाम दिए जा रहे हैं। दूसरी ओर वन विभाग मामलों को हल्के में ले वन्य जीवों की मौत का तमाशा देख रहा है। ऐसे में लगता है कि वन्य जीवों के सुरक्षा के आदेश मानो कागजी आदेश बनकर रह गए हों। एक तरफ जहां टेरिटरी की कमी की वजह से जहां बाघों की जिंदगी पर संकट के बादल मंडरा रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ वन विभाग प्रदेश में नए टाइगर रिजर्व विकसित करने के प्लान को भी ठंडे बस्ते में डाले हुए है। कुंभलगढ़, रामगढ़, विषधारी को नए टाइगर रिजर्व बनाए जाने का विस्तृत प्लान वन विभाग के पास पहुंच चुका है, लेकिन इस मामले को कागजों से आगे बढ़ाने में वन विभाग या तो फेल हो चुका है या बाघों को नए पर्यावास दिलाने की विभाग की इच्छा शक्ति ही नहीं। एक तरफ प्रदेश में नए टाइगर रिजर्व विशेषकर बारह सौ अस्सी वर्ग किलोमीटर जैसे विशाल वन क्षेत्र वाले कुंभलगढ़ को नए टाइगर रिजर्व बनाए जाने के लिए मुख्यमंत्री को विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर सी पी जोशी स्वयं पत्र लिख चुके हैं। वहीं राजसमंद से सांसद एन टी सी ए की सदस्य दिया कुमारी भी कुंभलगढ़ को टाइगर रिजर्व बनाने की बात कह चुकी हैं। इसके साथ ही राज्यसभा सांसद एन टी सी ए सदस्य हर्षवर्धन सिंह डूंगरपुर भी राष्ट्रीय बाघ प्राधिकरण को कुंभलगढ़ को टाइगर रिजर्व बनाए जाने की अनुशंसा कर चुके हैं।
कुंभलगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के मैंने प्रपोजल भेजा है। ये मेरी ये जो मेरी पहली मीटिंग थी उसमें ही मैंने प्रपोज करा था, लेकिन अब Rajasthan गवर्नमेंट को एक अच्छा प्रपोजल भेज कर सेंटर को भेजना है। अगर वो अच्छा प्रपोजल बनाएंगे और हमारे एनवायरनमेंट मिनिस्टर श्री प्रकाश जी जावड़ेकर जी को भेजेंगे, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी को भेजेंगे, तो मैं इसका फॉलोअप करूंगा। लेकिन ये अभी सरकार को ये प्रपोजल बना के भिजवाना है और फिर हम इसको फॉलो अप करें।
इसके बावजूद वन विभाग की नींद उड़ती नजर आ रही है। वन्यजीव विशेषज्ञ अनिल रोजर्स ने कहा है कि बाघों की बढ़ती संख्या, जगह की कमी के कारण बाघों में टेरिटोरियल फाइट हो रही है। ताकतवर बाघ युवा बाघों, ज्यादा उम्र के बाघों को टाइगर रिजर्व के संरक्षित क्षेत्रों से बाहर खदेड़ रहे हैं। ऐसे में बाघ लगातार अनसेफ जोन में भटकने को मजबूर हैं। इसीलिए Rajasthan में जल्द से जल्द नए टाइगर रिजर्व की घोषणा की जानी चाहिए। रणथंभौर से दो बाघों का लापता होना भी चिंतनीय है। इस मामले की उच्च स्तरीय जांच होनी चाहिए। आपको बता दें कि टाइगर स्टेट मध्य प्रदेश Rajasthan से कई मामलों में आगे है। साथ ही वहां छह टाइगर रिजर्व हैं और सातवें की प्लानिंग अंडर प्रोसेस है। वहीं Rajasthan में टाइगर रिजर्व की स्थिति दयनीय है। यहाँ तीन टाइगर रिजर्व हैं, जिसमें से दो तो काफी समय पहले से हैं, लेकिन मुकुंदरा को दो हज़ार तेरह में टाइगर रिजर्व घोषित किया गया। उसके पांच साल बाद दो हज़ार अठारह में यहाँ टाइगर को बसाया जा सका। जब पूरे भारत में टाइगर का सर्वे किया गया था तो दो हज़ार नौ सौ सड़सठ का आंकड़ा देखकर सभी खुश हो गए थे, जबकि डब्ल्यू I I पहले ही कह चुका है कि हमें बाघों के लिए नए पर्यावास विकसित करने होंगे। लेकिन गहरी नींद में सोया विभाग अगर जाग भी जाए तो भी Rajasthan में नए टाइगर रिजर्व कब बन पाएंगे, ये कहना मुश्किल है।
मीडिया के माध्यम से जानकारी में सामने आया कि लगभग चार माह से दो बाघ रणथंभौर से लापता हैं और इसी के साथ ही कुछ बाघ जो हैं लगातार टेरिटरी की तलाश में प्रोटेक्टेड एरिया से बाहर भटक रहे हैं। ऐसे में मेरा मानना है कि ये जो दो बाघ अभी लापता हुए हैं काफ़ी तीन या चार महीने से, इस मामले की गंभीरता से और उच्च स्तरीय जांच इसकी होनी चाहिए।
टाइगर मैनेजमेंट को लेकर Rajasthan में अभी बहुत संभावनाएं हैं। बाघों के बीच टेरिटोरियल फाइट, सिकुड़ते जंगल और नए टाइगर रिजर्व बनाने में देरी बाघों को जान का खतरा हो गया है। टाइगर मैनेजमेंट को लेकर Rajasthan में अभी बहुत संभावनाएं हैं। बाघों के बीच टेरिटोरियल फाइट, सिकुड़ते जंगल और नए टाइगर रिजर्व बनाने में देरी से बाघों को जान का खतरा हो गया है। Nirmal Tiwari, First India News, Jaipur.